अलो गाईज and welcome once again to my channel Pets Infomania So guys, आज हम बात करने वाले हैं One of the most unique dog breeds and that is Chow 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 Chow, जो के India, Pakistan में बहुत expensive है और इस dog breed को खरीदने से पहले किन facts and figures की हमें information होनी चाहिए सारी details इस वीडियो में बताने वाला हूँ वीडियो का end तक देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं So guys, अगर इस dog breed की history की बात करें तो ये basically Northern China की dog breed है और कहा ये जाता है कि Chow Chow is one of the oldest dog breeds in the world क्योंके ये 206 BC में भी exist करती थी Now you can imagine ये कितनी पुरानी dog breed है Research ये कहती है कि Chow Chow को history में Temples को guard करने के लिए use किया जाता था China के जो लोग थे इस dog breed को as a guard dog use करते थे इसी वज़ा से Chow Chow are perfect guard dogs ये dog breed एक medium से last size की dog breed है जिसकी average height 17 to 20 inches tall और इसका जो weight है that can be around 20 to 30 kg Chow Chow are apartment friendly ये easily आपके apartment में आपके साथ adjust हो सकते हैं और अगर आप एक छोटी जगा पे रहते हो किसी small space में रहते हो वहाँ पे भी आप easily dog breed को रख सकते हो ये dog breed first time dog owners के लिए बिलकुल भी नहीं है इस dog breed को रखने के लिए एक experience dog owner की जरूरत है उसका reason ये है ये dog breed highly intelligent नहीं होते ये medium intelligent dog breed है जिनको train करना बहुत मुश्किल होता है और इनको को experienced dog owner या कोई भी trainer train कर सकता है नॉर्मल बंदा जिसने कभी dogs का experience नहीं किया वो इस dog breed को train नहीं कर सकता ये dog breed अपने owner से बहुत ज़ादा attach होते हैं और strangers के साथ बहुत unfriendly होते हैं ये easily strangers के साथ friendly नहीं होते और किसी पे भी यकीन नहीं करते हैं In short I can say that chao chao don't like strangers chao chao का energy level काफी काम होता है इनको जादा खेल कूद पसंद नहीं होता सकून से रहना पसंद करते हैं और इनको medium exercise की जरूरत होती है So अगर आप ये सोचते हो कि ये बिलकुल ही काम होते हैं और इनको exercise नहीं करवाई जाए This is totally wrong थोड़ी बहुत exercise इनको करवाना जरूरी है for their muscle maintenance और उनकी health के लिए you have to make them do exercise on daily basis इस dog breed को आप अकेला अपने घर में छोड़ सकते हो ये अकेला रहना tolerate कर सकते हैं easily और इनको जादा फर्क नहीं पड़ता अगर घर पे कोई हो या ना हो अकेले रहने के साथ साथ this dog breed can also tolerate cold weather ये dog breed थंडे weather को easily adopt कर सकता है इनको थंड में जादा problem नहीं होती चाओ-चाओ की loyalty tendencies बहुत high होती है as compared to other dog breeds ये कभी भी अपने मालिक का साथ नहीं छोड़ते और अपने owner से बहुत जादा attach होते हैं कहाई ये भी जाता है कि चाओ-चाओ अपनी family के साथ इतना attach नहीं होते जितने अपने owner के साथ होते हैं ये एक ही बंदे के साथ attach होके रहते हैं सब के साथ घुलते मिलते नहीं हैं चाओ-चाओ को दुनिया में one of the most unique dog breed के नाम से भी जाना जाता है और इनका unique होने का जो reason है वो उनका tongue color होता है that is black and blue जो के आम आपको किसी भी dog breed में देखने को नहीं मिलेगा इस dog breed को dogs की दुनिया में dogs का loin भी कहा जाता है अगर चाओ-चाओ के colors की बात करें तो ये dog breed काफी colors में पाई जाती है like red, cream, fawn, black and blue चाओ-चाओ एक long coat की dog breed है जिसका shedding season March और September होता है that is spring and autumn चाओ-चाओ जार perfect guard dogs and perfect watch dogs as well ये guarding और protection काफी अच्छी करते हैं क्योंकि history में इस dog breed को temples को guard करने के लिए रखा जाता था इसलिए guarding करना इनको शुरू से ही आता है और कहा ये भी जाता है कि चाओ-चाओ के DNA में wolf का DNA भी पाया गया है तो इस dog breed के ancestors कौन थे उसकी कोई proper research नहीं है काफी dog breed सामने आ जाएंगी जब आप इस चीज को search करोगे कि चाओ-चाओ किन dog breeds को mate करवा के develop किया गया तो इस चीज की कोई proper research available नहीं है अगर इस dog breed के cost की बात करें तो इंडिया के अंदर this dog breed will cost you around 2,5,5,5 तक एक top notch quality का चाओ-चाओ और अगर पाकिसान की बात करें ताकि हराने वाली वीडियो आपको मिलती रहे और comments में ज़रूर बताएगा if there is anything missing Love you all